नमस्कार मित्रों, जय धन्वंतरी। मैं Dr Naveen Gupta आपका इस चैनल पर स्वागत करता हूं। आज हम खांसी के लिए एक ऐसे योग की चर्चा करेंगे जिसकी गोली या वटी बनाकर उसे मुंह में रखकर चूसने से काफ़ी फ़ायदा होता है। इस योग का नाम है लवंगादि वटी। इस योग का वर्णन वैद्यक जीवन नामक ग्रंथ में मिलता है। इस गोली को बनाने के लिए पांच चीज़ों की आवश्यकता होती है। लवंग चूर्ण, काली मिर्च चूर्ण, विभीतक यानी बहेड़े का चूर्ण, कत्था और बबूल की छाल का रस या काढ़ा। अब सबसे पहले लौंग, काली मिर्च, बहेड़ा और कत्था, इन चारों को बराबर बराबर मात्रा में लेकर महीन पीसकर चूर्ण बना लेते हैं और इस चूर्ण को खरल में डालकर इसमें बबूल की छाल का रस या काढ़ा इतना डालते हैं कि यह चूर्ण अच्छे से भीग जाए। इसके बाद इस चूर्ण को तब तक खरल करते हैं जब तक कि यह पूरी तरह से सूख ना जाए। इस प्रक्रिया को भावना देना कहा जाता है। इस प्रकार दो बार और बबूल की छाल का काढ़ा या रस डालकर यह प्रक्रिया दोहराई जाती है और आखिरी में इस चूर्ण की तीन से चार रत्ती की गोलियां बनाकर छाया में सुखाकर रख लिया जाता है। मैं अपने रोगियों के लिए इस वटी को बनाता हूँ और इसके काफ़ी अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। सूखी और गीली दोनों तरह की खांसी में वटी लाभ करती है। कई बार खांसी का दौरा सा उठता है, लगातार खांसी चलती रहती है, खांस खांस कर छाती और सिर में दर्द होने लगता है और गले में खराश सी बनी रहती है। ऐसी स्थिति में एक एक कर दिन भर में पाँच से सात बार यह गोली चूसना काफ़ी उपयोगी होता है। इसके अलावा अगर मुंह में छाले हो गए हों तो भी इस गोली को मुंह में रखकर चूसने से और इसका रस मुंह में घुमाते रहने से छालों में आराम मिलता है। यह बहुत ही अच्छा और सरल औषधि योग है। अगर इसके चारों घटक द्रव्यों में बबूल की छाल के रस या काढ़े की तीन भावनाएं पूरी विधिपूर्वक दी जाए तो बहुत ही अच्छा प्रभाव इस वटी का देखने को मिलता है। यदि आप भी यह वटी या अन्य कोई दवा प्राप्त करना चाहते हैं या किसी बीमारी के लिए परामर्श लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दिए पते व मोबाइल नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। आशा करता हूं मित्रों आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और औषधि जानकारी के साथ। नमस्कार।